madhyapradesh विधानसभा चुनाव में समाजवादी पार्टी भी अपनी किस्मत आजमाने के लिए तैयार है। सपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव छतरपुर पहुँचे। इस दौरान उन्होंने आदिवासियों के साथ बैठकर भोजन किया और भाजपा पर तगड़ा निशाना साधा। समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव जब छतरपुर की राजनगर विधानसभा क्षेत्र के आदिवासी ग्राम सिंगरो पहुँचे तो सपा कार्यकर्ताओं और आदिवासियों ने फूल मालाओं से अखिलेश यादव का स्वागत किया। आदिवासियों ने अखिलेश के स्वागत में लोक नृत्य किया। सपा अध्यक्ष ने आदिवासियों के साथ बैठकर भोजन किया। इस मौके पर अखिलेश यादव ने कहा कि जब तक पिछड़ों, दलितों और आदिवासियों को शिक्षा नहीं दी जाएगी, तब तक देश प्रदेश खुशहाली के रास्ते पर आगे नहीं बढ़ सकता। भाजपा लोगों को लालच देकर वोट लेना चाहती है।
सर इस गाँव में लाने का यही था कि बीजेपी की 20 साल की सरकार और दिल्ली में इतनी बड़ी बड़ी बातें करना कि हमने प्रधानमंत्री आवास या ग्रामीण क्षेत्रों को गरीबों की इस योजना से, और जब देश की महिला राष्ट्रपति बनी हो और आदिवासियों के गाँव में जो सरकार की योजनाएँ, उन्हीं योजनाओं का नहीं लाभ मिल पा रहा है। जिन माताओं बहनों ने हमें भोजन कराया है, आज उनका भोजन स्वादिष्ट भी था, भरपेट खाया। और सच्चाई तो ये है कि जब इंसान भूखा हो तो हर चीज़ उसको अच्छी लगती है। लोग पूछ सकते हैं स्वाद कैसा था। हमें उम्मीद है कि हम लोगों के आने के बाद अभी चुनाव में वक्त है, यहाँ के सरकार अधिकारियों को भेजे और सरकारी योजनाएँ जितनी भी हैं उन सरकारी योजनाओं को यहाँ पूरी तरीके से लागू किया जाए।
आप देख रहे हैं dakhal news.